Hello students, मैं दीपशिखा आपका INDIA EDUCATION HUB के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में B A L L B five year integrated course के बारे में। यदि आप भी इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप जानना चाहते हैं इसका संपूर्ण syllabus, इसकी फीस कितनी है, सीटें कितनी है, Eligibility Criteria क्या है, ये तमाम जितने भी आपकी क्वेरी हैं वो आज दूर हो जाएंगी। आज के इस वीडियो में हम आपको syllabus से संबंधित संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें दोस्तों, यदि आप B A L L B के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए जो जनरल रिक्वायरमेंट है, Eligibility Criteria है वो क्या है। आप ट्वेल्थ तो पास आउट होने चाहिए और आपके मार्क्स कितने होने चाहिए, पैंतालीस परसेंट होने चाहिए। ये है जनरल कैंडिडेट के छात्रों के लिए। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं पैंतालीस marks in case of general. बयालीस परसेंट रखा गया है ओ बी सी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, चालीस परसेंट रखा गया है S C S T student के लिए। ये एक न्यूनतम आपकी Eligibility Criteria रखी गई है। नेक्स्ट हम बात करें फीस स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी एडमिशन फीस दो हज़ार पाँच सौ है। उसके बाद जो आपकी अन्य फीस हैं जैसे कि लाइब्रेरी, एकेडमिक कैंपस, ये सभी फीसें भी यहाँ पर दी हुई हैं। और इंटायर फीस जब आप एडमिशन लेंगे उस टाइम आपकी फीस ली जाएगी पचास हज़ार और उसके बाद जब आप ईयरली फीस देंगे तो वो पैंतालीस हज़ार ली जाएगी। यहाँ पर इसका पूरा इन्फॉर्मेशन भी दिया गया है, ठीक है। एडमिशन के टाइम आपकी फीस फीस फिफ्टी थाउजेंड है, उसके बाद आपसे पैंतालीस हज़ार जो है फीस ली जाएगी ईयर के हिसाब से। तो चलिए यहाँ पर हमने देख लिया फीस के बारे में। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि आपको यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपका पेपर जो है पूरा दो घंटे का होगा। उसके अलावा थ्री पार्ट्स में आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर पार्ट से आपको हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। लैंग्वेज की अगर हम बात करें, सॉरी हंड्रेड क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, हंड्रेड मार्क्स के आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो पहला पार्ट है लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन। यहाँ पर आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों से पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नीचे आप ये देख भी सकते हैं कॉलम में, यहाँ से लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन से हिंदी से पच्चीस क्वेश्चन और इंग्लिश से पच्चीस क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। इस तरह से टोटल आपके हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि प्रत्येक अगर आप उत्तर सही देते तो आपको दो मार्क्स दिए जाएंगे। हर क्वेश्चन दो मार्क्स का है, तो इस तरह से हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर से आपके फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि आपका मार्क्स बनता है हंड्रेड का। थर्ड है रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी, यहाँ से भी आपके पच्चीस क्वेश्चन रीजनिंग से और पच्चीस क्वेश्चन है आपके लीगल एप्टीट्यूड मेंटल एबिलिटी से पूछे जाएंगे। इस तरह से आपका ये भी हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन पूरा पेपर आपका तैयार होता है। यहाँ पर आपका पूरा पेपर है वो तीन सौ मार्क्स का बन जाता है। एक सौ पचास क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो घंटे का आपको समय दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, इसलिए काफी अच्छा आप इसमें स्कोर कर सकते हैं अगर आप बेहतर तैयारी करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं, अगर आप किसी भी कोर्स के संबंधित तैयारी करना चाहते हैं बी एल एल बी के साथ, अगर आप किसी और भी कोर्स की तैयारी कर रहे हैं या सिर्फ बी एल एल बी की भी तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको बेहतर वीडियो प्रोवाइड करेंगे जहां पर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस तरह से तैयारी करनी है और ये एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको क्या क्या स्टडी मटेरियल जरूरी होंगे, वो सभी चीज़ें हम आपको प्रोवाइड करेंगे हमारे ऐप पर। तो आप हमारा ऐप आज ही डाउनलोड करें, CUCET fighter. ये ऐप उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो इस बार कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देने जा रहे हैं या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। यहाँ पर आपको ऑनलाइन वीडियो भी मिलेंगे, इसके अलावा आप रिकॉर्डेड वीडियो भी देख सकते हैं, P D F, note, study material, previous year question paper, ये सभी चीज़ें आपको दी जाएंगी। जब आप अच्छे से तैयारी कर लेंगे पूरी तो आप मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, प्रैक्टिस टेस्ट भी दे सकते हैं और देख सकते हैं कि आपने कितना अच्छा स्कोर किया है। देखिए मॉक टेस्ट देने से क्या फ़ायदा होता है, जब आप एंट्रेंस एग्जाम में जाते हैं तो वहाँ पर आपको एक कॉन्फिडेंस आता है, आप अच्छे से पेपर दे पाते हैं। तो हम आपको मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो दोस्तों देर किस बात की है, आज ही हमारा ऐप CUCET fighter download करें और अपनी प्रिपरेशन को एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाएं। तो इस वीडियो में हमने आपको जानकारी दी B A L L B five year course के बारे में। ये वीडियो को सभी दोस्तों के साथ आप शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आएगी जिसमें हम आपको और भी कोर्सेज जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में है उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग हम आपको डिटेल देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. नमस्कार।